आज आपको एक न्यू बाइक हाइनेस CB350 की कैफे रेसर वाला मॉडल जो कि इंडियन में अभी लॉंच होने वाला है और उसका भी डेट भी आ चुका है और उसके में कुछ रिव्यूज और स्पेसिविकेशन के बारा में बताने वाला हूँ और अगर आपको डेट को सुनना है तो वीडियो को स्टाडी सेंट तक जरू देखेगा तो चले वीडियो को शुरू करते हैं अभी गाइस बात करूँ कि इस होंडा हाइनेस CB350 का लुक कैसा होगा तो इसका लुक परफेक्ट एक कैफेरेसर जैसी बाइक का होने वाला है जो कि आप स्क्रीन पर देखी सकते इसमें हमें हाफ डुपलेक्स एंड डबल क्रेडल फ्रेम देखने वाली है यानि इसमें स्टेबिलिटी और जो स्ट्रॉंग ने इसकी बात करे तो वो इसमें यह थोड़ा ज्यादा है अब गाइस इसके एंजिन की बात करूँ तो इसमें 348 CC का एंजिन देखने को मिलने वाला है और इसके अगर सिलिंडर की बात करूँ तो इसमें सिंगल सिलिंडर देखने को मिलने वाला है इसके पावर की बात करूँ तो इसमें 21 BSP का पावर देखने को मिलेगा और 30 Nm का इसमें टॉर्क देखने को मिलने वाला है और अगर इसके गेर बोक्स की बात करूँ तो इसमें 6-speed का gearbox देखने को मिलेगा अगर ये बाइक का look की बात करूँ तो 350 CC के अगर segment में देखे तो इस बाइक का look completely अलग होने वाला है क्योंकि कैफे रेसर वाली बाइक अभी इंडियन मार्केट में है ही नहीं तो इतने कम CC में ऐसा look मिलेगा तो बहुत ही अच्छा रहने वाला है इसमें बात करूँ तो इसमें dual channel ABS रहेगा और साथी साथ इसमें front में disc brake और rear में भी disc brake रहने वाला है अलाकि इसका ABS switch on या off हम नहीं कर सकते क्योंकि यह on ही रहने वाला है तो यही थी कुछ rumors जो निकल के आये थे अब बात करूँ इसका launch तो अभी एक teaser इंटरनेट पर वाइरल हुआ था जिसमें बताया जा रहा है कि इसका जो launch है वो 16th of February को होने वाला है यह बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि बहुत ही कम टाइम में यह अभी launch होने वाली है तो गाइस देखते हैं कि अभी इसका look कितना और भी अच्छा real life में दिखता है और इसके consequence specification आते है तो गाइस आप comment करके बताए कि आपको यह cafe racer वाला look कैसा लग रहा है और वीडियो को like share और subscribe करना मत बुलेगा आपका बहुत बहुत सुक्रिया थेंक यू